अब कम होता है बहुत हलकी फाइल होती है तो लिख लिख लिए वें डिस्क इस गिवें एस्मॉल चार्ज गौर्ड लीव सेपरेट एंड सेपरेशन is directly proportional to charge given separation यह angle जो gold leaf से हैं ते सेपरेट and separation is directly proportional to charge जितना दा charge होगा separation उतना ही क्या होगा ज्यादा होगा इसको बदे gold leaf electroscope इसका काम बदा charge को क्या करना detect करना ठीक है बहुत सारी कहानी थी अब आपको करना है किया सुन लो भाई सारे बच्चो को chapter की शुरुवात हुई है कुछ बच्चे बोलते हैं चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है है ना आपको करना कि अभी कोई book नहीं उठा रहे हैं आपको सिर्फ NCRT उठाना है ठीक है और NCRT से शुरू के 3 पेजस को जरूर रीट कर लेना रीट नहीं करोंगे चैप्टर से बात में मैंने आपको कभी पढ़ने को नहीं बोला है जब भी चैप्टर की शुरुवात होती है तो मैं बोलता हूँ शुरुवात में थीरी पढ़ना बहुत ज़रूरी है एवन आप सिंगेज को भी फॉलो कर सकते हैं इसमें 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 दिया हुआ है पढ़के ज़रूरा ना नेक्स टेंट पे ठीक है नेक्स टेंट पे मैं आपको थोड़ा था वेक्टर्स करा हूँगा क्योंकि अभी इसमें फॉर्मुला आने माला है कोलॉम्स लॉग कल आप क्लास करोगे कोलॉम्स लॉग दाएगा दो चार्जिस की बीच में फॉर्स फिरु एक्टर एडिशन और उसमें फिर कॉम्लेक्स टॉलम शुरू हो जाएगी तो आज की कहानी थी कल से बैठोगे तो आपको सब नुमेरिकल्स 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 ही चलेंगे इसमें ठीक है तो थोड़ा सा क्या करो गया एक तो यह पढ़किया होगे NCRT के पेज़र गोड लीफ लेक्रिस्कोप तक ठीक है सिंगेज बढ़ ले ना सिंगेज है किसी क्ला सभी यह नहीं खरीद ली लौबता है कंटेंट सब में जैसा ठीक है इवन यू कन फॉलो NCRT 12 की 12 की नहीं है 14 NCRT से रीट करके आना किसके बारे में चार्ज के बारे में और कर्डिस कर से आप लोगों से फिर फिर कॉलोंस लो ठीक है